कैब संचालित करने वाली कंपनियों के लिए नहीं है कोई अलग से कानून। कादीपुर निवासी हरपाल राणा की RTI से हुआ खुलासा। दिल्ली में एक दशक से भी ज्यादा लंबे समय से ओला उबर कैब टैक्सी के रूप में दिल्ली के लोगों को अपनी सेवाएँ दे रही हैं। इन टैक्सी में सफर करने वाले लोगों का आरोप है कि कंपनी अपने मनमाने तरीके से लोगों से पैसा वसूल करती है। कंपनी का लोकेशन ट्रैकर सिस्टम भी ठीक से काम नहीं करता, जिसके चलते सवारियों को ज्यादा पैसे भी चुकाने पड़ते हैं। इस संदर्भ में कई बार दिल्ली सरकार, गृह मंत्री व भारत सरकार को भी पत्र लिखकर मनमाने रवैये से कैब चालकों के पैसा वसूलने की शिकायत भी की गई। दिल्ली सरकार व भारत सरकार के पास इनके चालकों की मनमानी पर लगाम लगाने के लिए कोई कानून नहीं है, जिसका RTI से मिली जानकारी से खुलासा हुआ है। RTI एक्टिविस्ट हरपाल राणा ने बताया कि उन्होंने ओला व उबर कंपनी द्वारा चलाई जा रही कैब में कई बार सफर किया है। उन्हें रोहिणी से कादीपुर तक सफर करने के नाम पर हर बार अलग अलग किराया चुकाना पड़ा है। इनका आरोप है कि कंपनी मनमाने तरीके से सवारियों से ज्यादा पैसे वसूल रही है, जिसकी शिकायत कई बार भारत सरकार से लेकर दिल्ली सरकार तक कर चुके हैं और RTI लगाकर इस बारे में पत्राचार भी किया गया है। दोनों ही सरकारों की ओर से हर बार गोलमोल जवाब आया है कि ओला उबर ऐप आधारित कंपनियाँ हैं और सिटी टैक्सी योजना के तहत इस कार्यालय में पंजीकृत नहीं है, इसलिए इस शाखा के अंत में कोई कार्रवाई शुरू नहीं की जा सकती। हालाँकि आप अनुबंध के उल्लंघन के मामले को उठाने के लिए उपयोग सक्षम प्राधिकारी मदद ले सकते हैं। RTI के दूसरे जवाब नहीं है बताया गया कि दिल्ली टैक्सी एग्रीगेटर नीति ईवी सेल परिवहन विभाग के विचाराधीन है, इसलिए आपसे अनुरोध है कि ईवी सेल परिवहन विभाग के नाम पर शिकायतों का समाधान करके अपनी शिकायतों के संबंध में स्पष्टीकरण मांगे। इस शाखा के गठन में कोई भूमिका नहीं है नीति, इसलिए आपकी शिकायतों को संबोधित नहीं किया जा सकता। इस तरह के बेतुके जवाब मिलने के बाद कुछ RTI एक्टिविस्ट भी परेशान है। वही टैक्सी में सफर करने वाले दूसरी महिला ने बताया कि उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना था। ऐप द्वारा कैब को बुक किया गया। कैब ने अपने टेक्निकल सर्विलांस की मदद से जो लोकेशन ट्रैक की उसी पर लाकर छोड़ दिया, जबकि उन्हें उससे करीब 200 मीटर आगे आने के लिए उन्हें करीब 250 रुपये ज्यादा चुकाने पड़े। इस तरह की खामियाँ कई बार लोगों को भुगतनी पड़ी है।
ये दिल्ली में एक दशक से अधिक समय से ओला उबर चल रही हैं। इसके अलावा भी कुछ और टैक्सियाँ हैं जो चल रही हैं। इसमें मेरे द्वारा मेरे से भी कुछ अनियमितताएँ हुई, कुछ किराया ज़्यादा लिया गया। इसके बाद मैंने शिकायत की तो पता लगा कि दिल्ली उबर जो ओला उबर टैक्सी चल रही हैं, इनके कोई नियम ही नहीं। इसके बाद मैंने और तहकीकात की, तीन आर टी मैं अभी तक लगा चुका हूँ। उसमें एक ही जवाब दिया जा रहा है कि ओला उबर के पहले तो कह रहे थे कि हमारे पास इस तरह की जानकारी नहीं है, ये लगभग एक साल पहले की बात है। फिर उन्होंने कहा कि इस बारे में कोई नियम मौजूद नहीं है। फिर तीसरी बार उन्होंने कहा कि इस बारे में जो है वो नियम बनाने की कार्रवाई चल रही है। अभी ये नियम बनाने की कार्रवाई भी लगभग छः महीने से बताया जा रहा है, पाँचवें महीने में भी बताया गया था, और अभी भी बताया गया है कि कार्रवाई चल रही है। अभी जो आखिरी जवाब आया है वो एक आठ को आया है इसी अगस्त में, उसमें भी यही कहा है कि जो नीति एग्रीमेंट है वो तैयार करने की प्रक्रिया प्रक्रिया अधीन है, इसके मुद्दे को देखा जा सकता है, ये नीति अधिसूचना जल्द लागू की जाएगी। मतलब अभी वो प्रक्रिया बना रहे हैं, एक दशक से अधिक हो गया दिल्ली में ओला उबर चल रही हैं, उनके क्या नियम होंगे, कितना उनमें किराया लगेगा, क्या वो कैसे तय करेंगी, मतलब अभी तक खुली छूट है।
क्या घटना आपके साथ हुई थी जो आपको शिकायत करनी पड़ी?
ये इसमें अनेकों, एक नहीं एक से अधिक बार ऐसे हमारे साथ 10-20 बार ऐसा हुआ कि जैसे हम बुक करते हैं तो रोहिणी से आते हुए या कहीं से भी आते हुए वो अलग-अलग किराया लेते हैं। कभी लगता है तीन सौ रुपये, कभी लगता है दो सौ रुपये, कभी पौने दो सौ रुपये में भी आ जाते हैं। वो उनका किराया मन मर्जी का होता है। एक वो दो बार किराया ले लेते हैं। एक जैसे हमने ओला, ओला उबर बुक की और उनके, उनका जो बैंक होता है उसमें पैसे डल जाते हैं तो वहाँ से अपने आप काट लेते हैं और वो व्यक्ति से भी पैसे ले लेते हैं। एक व्यक्ति को हमने भेजा यहाँ से कहीं किसी गांव में नजफगढ़ के आसपास, तो वो पैसे हमारे उस उनका जो बैंक होता है, उनका जो बेटे ने की थी, बेटे ने उसमें पैसे डाल देते हैं, क्या सिस्टम है मुझे नहीं मालूम, तो उसमें पैसे डाल, बेटे ने बुक किया तो वो उससे भी पैसे कट गए और उस बुजुर्ग से भी पैसे ले लिए। तो मैंने उसके बाद उसकी शिकायत की तो कहने लगे इस तरह का कोई नियम ही मौजूद नहीं है। कभी कह रहे हैं ये पुलिस में जाओ, एक बार इन्होंने कहा कि पुलिस में जाइए आप। अब पुलिस वाले जब कोई नियम ही नहीं तो पुलिस वाले क्या करेंगे? तो वो कह रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं जब नियम नहीं है इस बारे में कोई।
तो आपने अपनी शिकायत कहाँ कहाँ पर दी है क्या जवाब अभी RTI में आया है?
ये, ये, ये जो आठ, तीन आर टी लगाई हैं उसमें तीनों बार ये कह रहे हैं कि इस तरह के कोई नियम उपलब्ध नहीं है, इसमें हम कोई जानकारी नहीं दे सकते। हमने जो पहला आवेदन किया है वो शायद पिछले महीने इक्कीस में किया है, इक्कीस में किया है, फिर इसका तीसरे महीने में भी किया है हमने बाईस में, और आखिरी आवेदन हाँ दिसंबर इक्कीस में किया है, तीसरे महीने में किया है, और ये भी एक साल पहले लगभग किया गया, इसकी किसी स्पष्ट नहीं है। इसमें ये वो कह रहे हैं कि हमारे पास जब नियम ही उपलब्ध नहीं है तो क्या करें। इसके अलावा हम हर एक राज्य में भेज चुके हैं, ये खाली भारत की बात नहीं है, बहुत बड़ी लूट चल रही है। ये बिहार भी इसमें कह रहा है हमारे पास नहीं है, गुजरात भी कह रहा है कि हमारे पास जान नीति नहीं है। इसमें जो तीन चार राज्यों के जवाब आए हैं, हमने देश के सभी राज्यों को ये पत्र भेजा है, गृह मंत्री को भेजा था, प्रधानमंत्री को भेजा है, वो भी ये कह रहा है कि जो नियम है वो बनाया जा रहा है। गृह मंत्रालय भी ये कह रहा है इसमें जल्द अधिसूचित किया जाएगा। इसमें जो है उत्तर प्रदेश कह रहा है कोई नियम नहीं है, ये जवाब आया है उत्तर प्रदेश से, ये भी कह रहे हैं प्रक्रिया अधीन है।
तो दिल्ली सरकार को भी आपने शिकायत की होगी, आपने पत्राचार किया तो दिल्ली सरकार की तरफ से क्या जवाब आया?
दिल्ली सरकार के जवाब तरफ से तो यही जवाब है ना कि इस तरह की कोई नियम ही उपलब्ध नहीं है तो हम इस पे कोई कार्रवाई नहीं कर सकते, कोई जानकारी नहीं दे सकते।
तो अब आप क्या मांग करते हैं इस तरह की जो अनियमितताएं लोगों के साथ होती हैं जो यात्राएं करते हैं?
तो देखिए इसमें अब ये हरियाणा का जवाब भी है और गुजरात का जवाब भी है। तो इसके अलावा भी कुछ और जवाब है। मेरा ये कहना है कि ताज्जुब की बात है कि दस, एक दशक से अधिक समय से जो ओला उबर दिल्ली में चल रही हैं, पूरे देश में चल रही हैं, ये कितनी बड़ी लूट है, कितनी बड़ी उपभोक्ताओं के साथ, नागरिकों के साथ नाइंसाफ़ी है कि उनकी कितनी अनियमितताएं होती हैं, कितनी शिकायत आ रही हैं, आ रही होंगी, उन पर कोई कार्रवाई नहीं हो पा रही है। इससे बड़ी लूट तो शायद ही आम उपभोक्ता के साथ कोई कर की जा रही हो वर्तमान में।